Good evening, hello and welcome to weekly current affairs. English Owl channel पे मैं नीलमणि पांडे आपका स्वागत करता हूं। और जैसा कि हम पहले से क्लैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं बच्चों के लिए वीकली CURRENT AFFAIRS लेके आते हैं, तो एक बार फिर से इस सेशन में आपका स्वागत है। आज मैं लेके आया हूं 23 से लेके 31 जुलाई तक के CURRENT AFFAIRS। इसके अलावा अगर आप किसी और दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी कर रहे हैं, क्लैट के अलावा आप दूसरे भी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल है। डेफिनेटली हम डेप्थ में बिल्कुल उस CURRENT AFFAIRS का जो पार्ट है, बाकी जो रिमेनिंग चीजें हैं वो सारी चीजें भी कवर करते हैं, ठीक है। सो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए आइए स्टार्ट करते हैं। नाटो विलनियस समिट। अब ये नाटो समिट हुआ है लिथुआनिया में। आपको कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि लिथुआनिया किस आ, किस कॉन्टिनेंट में पड़ता है, ठीक है। So world leaders met in Lithuania 11 to 12 July for a North Atlantic Treaty Organization. North Atlantic Treaty Organization आप सबको पता होना चाहिए, एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है। नॉर्मली ये ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत हुई थी 1949 में after the second world war, जब एक कंपटीशन स्टार्ट हो गया था बिटवीन सोवियत फोर्सेस एंड अगर हम बात करते हैं यूएसए के बीच, ठीक है। तो ये दोनों अपने आप को सुपर पावर्स जो थे एक तरह से अपने आप को सुपर पावर दिखाना चाहते थे, दुनिया भर के अंदर अपना डोमिनेंस दिखाने की कोशिश कर रहे थे। तो नाटो ने एक्चुअली बनाया गया था सोवियत को ओवरपास्ट करने के लिए, ठीक है। So North Atlantic Treaty Organization 1949 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। अगर बात करते हैं 12 देशों से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। और नॉर्मली इसमें यूरोपियन कंट्रीज जो है मेजोरिटी में है। The future of the war in Ukraine was under discussion while Sweden's bid to join NATO is one step closer now. Turkey has dropped its objection. अब क्या है इसमें जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि सबसे पहले तो आप सबको पता है कि क्योंकि नाटो जो है एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब नाटो कंट्री में से किसी भी एक देश के ऊपर अगर दूसरे किसी कंट्री ने अटैक कर दिया जो कि नाटो का पार्ट नहीं है, तो नाटो की सभी कंट्री मिलके उसके अगेंस्ट वॉर कर देंगी, ठीक है। सो इसमें क्या है, पहली चीज आती है इसमें यूक्रेन के मुद्दे पे बात की गई। आप सबको पता होना चाहिए कि यूक्रेन और रसिया के बीच जो वॉर चल रहा है, इसमें रसिया ने जो यूक्रेन पे अटैक किया है उसके पीछे एक रीजन ही ये नाटो है, ठीक है। क्योंकि रसिया को ये डर है कि उसकी बॉर्डर सिक्योरिटी जो है उसको चैलेंज किया जाएगा अगर यूक्रेन नाटो को ज्वाइन कर लेता है, बिकॉज यूक्रेन रसिया का नेबरिंग कंट्रीज है। सो इसी बेस को लेके एक तरह से रसिया ने यूक्रेन पे वॉर किया है, ये रीजन है। अब उसको ऊपर चर्चा हुआ सबसे पहले। दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे हुई, दो कंट्री हैं, एक है स्वीडन और एक है फिनलैंड। अगेन ये दोनों कंट्री भी क्या है, नेबरिंग कंट्री है, किसकी, रसिया की। ये दोनों देशों ने भी कहा कि हम ज्वाइन करना चाहते हैं नाटो को, ठीक है। ये बहुत पहले से अपना एक तरह से इंटरेस्ट दिखा चुके हैं कि वो नाटो ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं। पर यहाँ पे दिक्कत क्या आ रही थी, दिक्कत आ रही थी टर्की की तरफ से। टर्की जो है आपको याद है तैयब एर्दोगन, तैयब एर्दोगन, ये यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ठीक है। और ये बार-बार, क्योंकि ये नाटो के मेंबर हैं और नाटो का अगर एक भी मेंबर वहां पे अपना वीटो पावर यूज करके मना करता है तो दूसरे देश ज्वाइन नहीं कर सकते हैं नाटो को। ये ज्वाइन करने से मना कर रहे थे, बाकी सभी देश ने एक्सेप्ट कर लिया था कि ठीक है हमें कोई दिक्कत नहीं है, आप ज्वाइन करने दीजिए, बट इन्होंने मना कर दिया। रीजन क्या था इसके पीछे? रीजन था कुर्दिश, कुर्दिश जो फोर्सेस हैं उसको लेके। अब ये क्या है, ये समझिए एक पीकेके करके वहां पे ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, तुर्की अगर मैं बात करता हूं तो वर्कर्स ऑर्गेनाइजेशन है, और इनके बीच और टर्की के बीच मतलब आप समझ लीजिए इंटरनल वॉर चलता है। इस पर्टिकुलर को इन लोगों ने, टर्की ने क्या कर सकता है, एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित कर रखा है, ठीक है। टर्की के अंदर हम कहते हैं तो माइनॉरिटी में ये एक ग्रुप है, तो ये क्लेम करते हैं बार बार कि टर्की के जो लोग हैं, जो वहां पे जो इस्लामिस्ट ग्रुप है वो इनके साथ अत्याचार करता है, इसलिए ये थोड़ा बहुत इनकी इंटरनल लड़ाई चलती है। तो एक समय 1984 में जो वॉर हुआ उसमें लगभग 30 से चालीस हजार लोग मारे गए थे, तीस हजार से चालीस हजार लोग लगभग मारे गए थे। और इस वॉर को उस समय सपोर्ट, इनका सपोर्ट किया था किसने? स्वीडन ने, फिनलैंड ने। तो इस बात को लेके टर्की जो है इस स्वीडन और फिनलैंड से गुस्सा रहता है और इसलिए इनको नाटो ज्वाइन करने से मना कर रहा था। लेकिन इस बार जो ये मीटिंग हुई है, समिट हुआ है नाटो का, इसमें टर्की ने हाँ कर दिया है। एक तरह से टर्की ने कहा है कि ठीक है, अब हमें कोई दिक्कत नहीं है इतना। तो इस चीज को लेके एक क्लेरिफिकेशन मिला है, ये एक बड़ा इवेंट हुआ है। अब इससे प्रॉब्लम क्या होगा? इससे प्रॉब्लम रसिया को होगा कि रसिया फिर से कहेगा कि हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी जो है उसको चैलेंज होगा, क्योंकि रस, जो रसिया नेबरिंग कंट्रीज हैं अगर वो नाटो को ज्वाइन कर लेती हैं तो नाटो और यूएसए इन सभी देशों को एक बेनिफिट ये हो जाएगा कि ये रशियन जो बॉर्डर्स हैं या रसिया जो कंट्री है उसके बहुत करीब पहुंच जाएंगे और वहां से निगरानी कर पाएंगे, स्पाई कर पाएंगे ये सारी चीजें। So while NATO gave Zelensky an assurance that Ukraine would be invited to join, it stopped short of outlining a clear timetable for membership. अब दूसरा इसमें बड़ी चीज जो हुई, नाटो ने क्योंकि बार-बार यूक्रेन जो कह रहा है कि हम ज्वाइन करना चाहते हैं और नाटो कह रहा है कि ठीक है हम इसके ऊपर विचार कर रहे हैं, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन है नाटो को ज्वाइन करने के लिए। एक तो देश डेमोक्रेटिक होना चाहिए, तो ठीक है यूक्रेन कह रहे हैं वहां पे जेलेंस्की कि हमारा देश डेमोक्रेटिक तो है। दूसरी और भी बहुत सारी कंडीशंस होनी चाहिए। अब डेमोक्रेसी के साथ साथ रिपब्लिक होना चाहिए, एक सॉवरेन कंट्री होना चाहिए। सॉवरेन का मतलब कि उसके अपने लैंड एरिया पे उसका खुद का कंट्रोल होना चाहिए, अपने तरीके से वो डिसीजन ले सके। लेकिन बहुत सारा ऐसा पार्ट है यूक्रेन का जो अभी यूक्रेन के खुद के कंट्रोल में नहीं है, that is controlled by Russian forces. तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन करके इस चीज को रोका जा रहा है। दूसरा, आप इस चीज को थोड़ा अगर ब्रॉडर व्यू में समझना चाहें तो आप ये समझ लीजिए कि अभी यूक्रेन वॉर में है रसिया के साथ। अगर नेटो इस समय यूक्रेन को ज्वाइन कर लेता है, मतलब यूक्रेन नेटो को ज्वाइन कर लेता है या नेटो एक्सेप्ट कर लेते हैं यूक्रेन की मेंबरशिप को, तो दिक्कत ये आएगी कि एक बार ये डायरेक्ट फिर वॉर हो जाएगा किसके साथ, नेटो और रसिया का। और कोई भी नेटो कंट्री इस समय लड़ाई नहीं करना चाहती है, रसिया से क्यों लड़ाई करना या ये रिस्क क्यों लेना, तो वो भी इंतजार कर रहे हैं मे बी जब ये वॉर थोड़ा डिक्लाइन होगा, सारी चीजें सही होंगी, तो वो तुरंत एक तरह से यूक्रेन को आ, आ, मेरे ख्याल से मर्ज कर लेंगे, नेटो में मिला लेंगे। लेकिन फिर दिक्कत यही है कि रसिया इसीलिए तो लड़ रहा है कि उसके बॉर्डर सिक्योरिटी को चैलेंज हो रहा है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, मेरे ख्याल से ये चीज आ, हमेशा एक डिस्प्यूट में बना रहेगा, बहुत लंबे समय तक ये चलने वाला है। However, the summit did include the inaugural session of the NATO Ukraine Council on 12 July, where Zelensky was welcomed by NATO Secretary General Jens Stoltenberg. तो याद रखने वाली जो चीज है, नेटो के जो सेक्रेटरी जनरल हैं जेंस, जनरल जेंस स्टोल्टेनबर्ग, इन्होंने वहां पे जेलेंस्की का बहुत अ, एक तरह से खुश मिजाज तरीके से उनका वेलकम किया, right. So earlier in the week before the summit, Sweden's bid to join NATO was finally approved by Turkey, which had been blocking up its application pending Sweden recognition rebel group as terrorist organization. अब आप देखिए स्वीडन, मैंने आपको जो कहानी बताई कि कैसे स्वीडन को ब्लॉक करके रखा हुआ था टर्की ने, कि स्वीडन को मेंबरशिप नहीं मिलने दे रहा था, उसको टर्की ने फाइनली एक्सेप्ट कर लिया। इसमें फिनलैंड भी शामिल है। So Jens Stoltenberg did not give a date for when Sweden accession would be ratified, यानी कि फाइनली कब पूरा सब लोग साइन वन करके तैयार कर देंगे कि हाँ स्वीडन ने ये ज्वाइन कर लिया। अभी इसकी डेट नहीं स्पेसिफाई की गई है, लेकिन हाँ एक तरह से ओरल जो डिक्लेरेशन है वो हो चुका है। Sweden will become the thirty second country to join NATO. और आज के समय में अगर हम बात करें तो टोटल 31 देश हैं जिन्होंने नेटो को ज्वाइन कर लिया और स्वीडन के ज्वाइन करते ही थर्टी सेकेंड कंट्री हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसी कंट्री, जैसे कि आप देखिए नेटो ऑर्गेनाइजेशन की हम बात करते हैं तो करंट नेटो मेंबर्स जो हैं ये आपको डार्क ब्लू कलर में जो ये सब दिख रहे हैं ये इस समय नेटो के मेंबर्स हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट पूरा का पूरा जो यूरोप है ये नेटो मेंबर है, कुछ ऑस्ट्रिया और, अ, सर्बिया और ये एक दो देश छोड़ के, ठीक है, बाकी सब नेटो मेंबर्स हैं। यहाँ तक कि एस्टोनिया, लेटिविया, लिथुआनिया ये भी, अ, अ, नेटो के मेंबर्स हैं। बस यहाँ पे ये देखिए, अब फिनलैंड, फिनलैंड जब नेटो को ज्वाइन कर लेगा तो जो बाउंड्री आती है नेटो की रसिया के साथ, वो बाउंड्री सीधा डबल हो जाएगी, ठीक है। तो ये बड़ा क्रिटिकल थिंग हो जाएगा रसिया के लिए और चैलेंजिंग हो जाएगा। Now Finland officially became the thirty first ally of NATO, और इस समय फिनलैंड, फिनलैंड ज्वाइन कर चुका है, सॉरी फिनलैंड जो है इकतीसवां देश बन चुका है नेटो को ज्वाइन करने वाला। अप्रैल 4 2023 को ज्वाइन कर लिया था after NATO ally signed its accession protocol on fifth July. All thirty national parliaments had voted to ratify the country's membership, और इसके पहले 30 के 30 जो देश थे उन्होंने रेटिफाई कर दिया कि हाँ ठीक है हम फिनलैंड को एक्सेप्ट करते हैं as a NATO member. NATO की हिस्ट्री की बात करते हैं, tied with Russian expansionism, it was created in 1949 response to the then premier of USSR. उस समय जो जोसेफ स्टालिन थे, जिस तरीके से वो अगर हम बात करते हैं ईस्टर्न एशियन कंट्रीज के को अपने साथ जोड़ते जा रहे थे, उसको देखते हुए अमेरिका ने क्या किया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसको नेटो नाम रखा गया। The Madrid summit declaration in June 2022 reaffirmed NATO's open door policy. फिर मैड्रिड समिट में क्या हुआ था, ओपन डोर पॉलिसी रखा गया था कि कोई भी आके इसको ज्वाइन कर सकता है, which allow any European country to apply to join, but they must commit to defence spending. लेकिन एक इसमें और शर्त है जो यूक्रेन को भी रोक रहा है, दैट इज उस देश को अपना 2% जो जीडीपी है, जीडीपी का 2% अपने डिफेंस पे स्पेंड करना पड़ेगा, ठीक है। In March 2020, the previous round of enlargement saw the Republic of North Macedonia join, while Georgia, Bosnia, Herzegovina are in the application process now alongside Ukraine. कि ये सब देश जो हैं अभी एप्लीकेशन प्रोसेस में यूक्रेन के साथ साथ कि ये कब ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो ये थी पूरी न्यूज अगर हम बात करते हैं तो। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है। What was one of the main topics of discussion at the summit? Summit में क्या डिस्कशन के मेन टॉपिक्स थे, एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ये बता दीजिएगा, ठीक है, जो बच्चे देख रहे हैं। और आप जब भी इसको देख रहे हैं, मैं आपसे ये कहूंगा कि मेरे साथ साथ अगर मैं क्वेश्चन करूंगा after the completion of the topic, तो आप उस क्वेश्चन का जवाब दीजिए कमेंट बॉक्स में लिख के, सो दैट मुझे भी क्लियर हो जाए आपकी कितनी क्लेरिफिकेशन हुई है, समझ कितना आया है, ठीक है, और आप भी अपने आप को चेक कर पाएंगे। So the future of war in Ukraine, Sweden's bid to join NATO, NATO Ukraine council और ऑल ऑफ द अबव। हाँ, न्यू, तो ये ऑल ऑफ द अबव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। Next, when will Sweden accession to NATO be ratified? कब रेटिफाइड किया है स्वीडन को, कब? It will be ratified by the end of 2023। It is not yet clear when it will be ratified. हाँ, इसमें क्या पढ़ा आपने, अगर देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, pending and groups Jens Stoltenberg did not give a date for when Sweden accession would be ratified. तो अभी डेट नहीं आया है, ठीक है, कब रेटिफाई किया जाएगा, पर Sweden will become the thirty second country यहाँ पे। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि date is not clear, it will be, it is not yet clear when it will be ratified, कि कब इसको accept. Which is the thirty second country that will join NATO, that is Sweden, ठीक है। आई होप अब आपके लिए बहुत इजी हो गया। Next, Rakesh Pal appointed as 25th director general of Indian Coast Guard. Indian Coast Guard के नए डायरेक्टर जनरल बने हैं, इनका नाम है राकेश पाल। अब देखिए, Rakesh Pal has been appointed as the 25th Director General of the Indian Coast Guard, ICG जिसको बोलते हैं। इस समय डायरेक्टर जनरल है Rakesh Pal, was conferred with the तट रक्षक मेडल इन 2013। इनको तट रक्षक मेडल दिया गया है और इससे पहले प्रेसिडेंट तट रक्षक मेडल भी दिया, मतलब इसके बाद प्रेसिडेंट तट रक्षक मेडल भी इन्होंने जीता, ठीक है, फॉर his illustrious service जो इन्होंने अपना दिया है कोस्ट गार्ड में, राइट। अगर हम बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की, it is the maritime law enforcement search and rescue agency of India, यानी जितना भी मैरीटाइम, जितना भी कोस्ट से रिलेटेड, समुद्र से रिलेटेड जो सारी चीजें सर्च और रेस्क्यू का काम होता है वो इंडियन कोस्ट गार्ड करती है। It was formally established on first February 1975 77 by the Coast Guard Act 1978, यानी इसको एस्टेब्लिश किया गया था फरवरी 1977 में, और फाइनली जो कोस्ट गार्ड एक्ट हुआ 1978 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हो गया था। इसका मोटो क्या है, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार कि what is the motto of the Indian Coast Guard, तो इसका मोटो है, हिंदी में कहेंगे वयम रक्षाम, या संस्कृत का एक वर्ड है, ठीक है, वयम रक्षाम, इसका मतलब होता है which translate to we protect, यानी हम प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। The Indian Coast Guard has jurisdiction over the entire Indian exclusive economic zone. अब ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो होता है ये एक्सटेंड होता है लगभग 200 नॉटिकल माइल्स तक फ्रॉम द कोस्ट। किसी कंट्री के, किसी बा-, देश के बाउंड्री से, मतलब लैंड बाउंड्री से, जो कोस्ट, कोस्ट, कोस्टल बाउंड्री से जो पूरा एरिया 200 तक का नॉटिकल माइल्स तक का जो समुद्र का एरिया होता है वो उस, उसके ज्यूरिसडिक्शन का पार्ट होता है। ज्यूरिसडिक्शन मतलब उसका क्षेत्राधिकार है, उसमें वो उसमें अगर चाहें तो, अ, माइनिंग एक्टिविटी कर सकते हैं, वहां पे अपने तरीके से अगर कोई आइलैंड बनाना चाहते हैं तो आइलैंड बना सकते हैं। तो ये सब उस देश के ज्यूरिसडिक्शन में आता है, उसके क्षेत्राधिकार में आता है। इंडियन कोस्ट गार्ड हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Indian Coast Guard headquarter is in New Delhi, New Delhi में, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट न्यूज पे चलिए। प्रेसिडेंट हैज अवार्डेड प्रेसिडेंट, अच्छा इसी में नेक्स्ट न्यूज नहीं, इसी में मैं आपको ये भी बता दूं कि हमने पढ़ा कि कैसे पाल जी को, अ, प्रेसिडेंट अवार्ड मिला हुआ है और तटरक्षक मेडल मिला हुआ है। तो जो प्रेसिडेंट होते हैं उन्होंने अवार्ड किया है प्रेसिडेंट तटरक्षक मेडल, और तटरक्षक मेडल जो होता है वो Indian Coast Guard personnel for their act of conspicuous gallantry, ये कौन देता है? तटरक्षक मेडल जो होता है it is given by, generally given by defence minister of India. तटरक्षक मेडल डिफेंस मिनिस्टर देते हैं, प्रेसिडेंट तटरक्षक मेडल प्रेसिडेंट देते हैं, ठीक है। The awards are being given to the personnel of Indian Coast Guard on the occasion, जब रिपब्लिक डे या इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, तो ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। Next, who is the current director general of Indian Coast Guard? अब ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, डायरेक्टर जनरल राकेश पाल, ठीक है। आगे चलें, which what is the jurisdiction of Indian Coast Guard? Jurisdiction क्या है इनका क्षेत्र का? The entire Indian exclusive economic, uh, zone, तो यही इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन ए, ठीक है। जो बच्चे देख रहे हैं, मैंने कहा, या जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको कहूंगा कि देखते देखते आपसे जब क्वेश्चन किया जाए आप उस समय आंसर करने की कोशिश करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। Admiral Lisa Franchetti becomes first woman to lead US Navy. अब देखिए आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं इनको, बिल्कुल यूएस नेवी को लीड करने वाली पहली महिला बनी है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि इससे पहले जो थे मेल, आज तक मेल ऑफिसर्स ने लीड किया था यूएस नेवी को, पहली बार महिला ऑफिसर ने लीड किया है। तो एक तरह से ये भी बता रहा है कि जो बाइडन एक मैसेज भेजना चाहते हैं कि वो जेंडर इक्वालिटी और जेंडर पैरिटी को दिखाना चाहते हैं, ठीक है। So President Joe Biden has nominated Admiral Lisa Franchetti to lead the US Navy. If confirmed, अगर ये चीज बाद में बाकी जो आगे का क्लियरेंस होता है क्लियर हो जाती है सारी चीजें, She would be the first women service chief in the Pentagon. Pentagon क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा डिफेंस का ऑफिस है अमेरिका का, यूएसए का। और अब तक कोई भी ऑफिस की अगर हम कंपेयर करते हैं तो आज तक दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस था ये बिल्डिंग, जब तक गुजरात के अंदर वो बिल्डिंग ओपन नहीं हो गया, जो आपको मैंने पिछले CURRENT AFFAIRS में कराया था। जानने के लिए आप जाके बिल्कुल पिछला CURRENT AFFAIRS देखिए। And the first female member of the Joint Chiefs of Chief of Staff, who is currently the Vice Chief of Operation for the Navy. इस समय ये Vice Chief of Operations की हेड हैं नेवी के अंदर। A surface warfare officer, she was commissioned in 1985, इनको 1985 में कमीशन किया गया था, and has commanded at all levels, heading the US 6th Fleet and US Naval Forces Korea. यहाँ पे इन लोगों इन्होंने अपनी सर्विस दे रखी है, इनके पास इनॉर्मस बिल्कुल एकदम मैं कहूँगा एक्सपीरियंस है एंड डेफिनेटली डिजर्व करती हैं, तो इनको बनाया गया है, ठीक है। और जो अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं एक मैसेज देना चाहते हैं, उस मैसेज को यही कह सकते हैं कि जेंडर पैरिटी और जेंडर इक्वालिटी का मैसेज देना चाहते हैं। अब अगला न्यूज है रूल 176 एंड रूल 267। क्या है? What is this rule 166 and rule 267? What government agrees to what opposition demands. अब यहाँ पे क्वेश्चन आ गया, ये तब की बात कर रहे हैं हम जब अभी मानसून सेशन बजट जो मानसून सेशन जो चल रहा था पार्लियामेंट का, उसके अंदर अगर आप देखोगे तो अपोजिशन बार-बार प्रोटेस्ट कर रहे थे, बार-बार एक चीज को लेके आवाज कर रहे थे, वो था मणिपुर का इंसिडेंट। सबसे बड़ा मुद्दा था जो न्यूज में था वो मणिपुर। मणिपुर में जो बहुत भयानक एक इंसिडेंट हुआ था, जो वीडियो पूरा वायरल हो गया था। अगर मैं बात कर रहा हूँ वो दो लेडीज के बारे में जो उन्हों-, उन्होंने ऐसा किया था, कुकी ग्रुप की अगर बात कर रहे हैं तो उस चीज को कुकी, कुकी ट्राइबल ग्रुप, तो उस चीज को लेके और मणिपुर के अंदर जैसा हंगामा मचा हुआ है आज के समय में भी मैं कहूँगा कि कंडीशन पहले से थोड़ा सा बेटर हो गई है, लेकिन अभी भी उसको पूरी तरह से टैकल नहीं किया गया है। तो उस चीज को लेके अपोजिशन बार-बार डिमांड कर रहा था कि मोदी जी प्राइम मिनिस्टर जो हैं आए, बयान दें, उसके ऊपर क्लियरिटी दें, ठीक है। अब ये चाहते थे कि नरेंद्र मोदी आके बयान दे, उस चक्कर में बाकी जो हाउस का कामकाज था उसको रोका गया था, एक तरह से मैं कहूँगा कि उसको डिस्टर्ब किया गया। और फाइनली मोदी जी पहले दिन स्टार्टिंग के मानसून सेशन के पहले दिन ही ऐसा कुछ बोल गए कि उससे भी ये लोग भड़क गए। और ज्यादा मैं अपोजिशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। So as soon as the monsoon session of the parliament began, Modi made a statement. Modi ji ने एक स्टेटमेंट बनाया, जैसे ही स्टेटमेंट दिया that the Manipur video to the media, but opposition parties 26 of whom have joined hands to form the alliance I dot N dot D dot I dot A, ऐसा बीजेपी कहती है, मतलब वो इंडिया नहीं पड़ती इस अलायंस को, जो आपको पता है कि लगभग 26 अपोजिशन पार्टीज ने मिलकर एक अलायंस किया है, ठीक है, कि इस बार जो लोकसभा इलेक्शन होने वाला है उस लोकसभा इलेक्शन में ये सब मिलके बीजेपी के अगेंस्ट फाइट करेंगी लड़ाई। We are persistent in their demand that Modi should take suo motu cognizance. Suo motu का मतलब कि अपने आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए आए और मणिपुर के मुद्दे पे कुछ बयान दें, ठीक है।
and make a statement which would be followed by a discussion on the matter by suspending rest of the business under rule 267. But इसमें जो जानने वाली बात है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है, वो आता है कि बार-बार अपोजिशन कह रहा है कि रूल 267 अप्लाई हो, ठीक है, and the Rajya Sabha rules of procedures and conduct of business, ठीक है। रूल 267 क्या है, और फिर वो अपोजिशन कह रहा है रूल 267 अप्लाई हो, और गवर्नमेंट कह रही है कि हम रूल 176 को चलाएँगे और उसके तहत डिस्कस करेंगे। वो कह रहे हैं हम 267 के तहत डिस्कस करना चाहते हैं, ये कह रहे हैं हम 176 के तहत डिस्कस करेंगे। अब बात क्या है कि what is rule 226, what is rule 176, चलिए समझते हैं। ये अपोजिशन डिमांड कर रहा है, ये रूल 226 अपोजिशन का डिमांड है और 176 रूलिंग पार्टी का डिमांड है। रेड रेड में इसमें आपको शायद क्लियर नहीं दिख रहा हो। Okay, description relate to the suspension of rule. ये क्या करेगा, बाकी पार्लियामेंट के रूल्स की हम बात कर रहे हैं, याद रखिए पार्लियामेंट के अंदर जो कार्यकाल चलता है, जो का, जिस तरीके से पूरा प्रोसीजर होता है, उसके अकॉर्डिंग रूल 226 ये कहता है relate to the suspension of rule, rule बाकी रूल सभी सस्पेंड हो जाएँगे। 176 इनेबल शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन, ये क्या कहता है कि हम शॉर्ट ड्यूरेशन का डिस्कशन करा लेते हैं, ठीक है, उस मैटर पे। और ये कहता है बाकी सारे रूल्स को हटाइए और सीधा मेन टॉपिक जो मुद्दा है मणिपुर का उसके ऊपर डिस्कशन चाहिए। Use to prioritise a specific, इसमें भी किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक को प्रायोरिटाइज करने के लिए होता है। Discussion by suspending normal proceeding, मतलब आपको पता है कि पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग होती है, सुबह से क्वेश्चन आवर स्टार्ट होता है, फिर जीरो आवर आता है, ऐसे बहुत सारी चीजें होती है, पूरा एक स्टेप वाइज मैनर में सब ऑर्गेनाइज होता है, वो सब खत्म कर देता है ये रूल। वो कहता है कि सीधा हम जिस दूसरे टॉपिक पे बात करना चाहते हैं, मणिपुर वाले टॉपिक पे, उस पे डिस्कशन चाहिए, बाकी सब सस्पेंड करेंगे। Require consent of the chairman of the for the rule suspension. अगर लोकसभा, अच्छा ये लोकसभा की बात कर रहे हैं, अगर लोकसभा के चेयरमैन अपना कंसेंट दे दें, क्या देखिए हाँ ठीक है हम रूल 226 अभी अप्लाई करते हैं, बाकी सब कामकाज को सस्पेंड करते हैं अभी के लिए, आज सिर्फ इस टॉपिक पे डिस्कशन हो, तो इसमें चेयरमैन की रिक्वायरमेंट होती है, चेयरमैन के कंसेंट की। Temporarily suspend the rule in question, यानी दूसरे जितने क्वेश्चंस हैं उसको सस्पेंड कर दिया जाता है। Gives priority to the specified topic for discussion, और स्पेसिफिक टॉपिक को प्रायोरिटी दे दी जाती है डिस्कशन के लिए, यानी मणिपुर के ऊपर बात होगी। ये अपोजिशन की डिमांड थी कि हम इस रूल को अप्लाई करें। गवर्नमेंट क्या कह रही है, वो ये नहीं कह रही कि हम बात नहीं करेंगे, वो कह रही है कि नहीं, बात करने के लिए हम रूल 176 अप्लाई करते हैं। इनेबल शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन, इसमें क्या होगा, डिस्कशन का एक टाइम लिमिट फिक्स कर दिया जाएगा कि इसी टाइम लिमिट के अंदर हम इस टॉपिक पे सिर्फ डिस्कस करेंगे, इसके बाद दूसरे जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर डिस्कशन होगा। Use for raising urgent public matter within a time limit of two and half hours, यानी 2 से 2.5 घंटे के बीच एक अर्जेंट पब्लिक मैटर की जो टॉपिक है उसके ऊपर डिस्कशन किया जाएगा। It requires written notice and explanatory note with signatures of at least 2 other members, यानी कम से कम 2 मेंबर्स और एक साथ में जो ये बता कह रहा है, तो मतलब टोटल 3 मेंबर्स का इसमें सिग्नेचर चाहिए और एक एक्सप्लेनेटरी नोट चाहिए कि आखिर हम क्यों ये रूल 176 अप्लाई करना चाहते हैं, आखिर क्यों बाकी मैटर को हटा के इस मैटर पे डिस्कशन करना चाहते हैं। वो एक्सप्लेनेशन अगर क्लियर लगा, so it allow for time limited discussion on the matter of urgent public importance, कि एक टाइम लिमिट के अंदर पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर पे डिस्कस कर दिया जाएगा। Facilities addressing urgent public matters within a constant time frame. तो कहने का मतलब कि इसका मतलब ये है कि इसमें टाइम फ्रेम लिमिट नहीं रहेगा, पूरे दिन इसके ऊपर चर्चा हो सकती है अगर रूल 226 अप्लाई हुआ, बाकी सब कामकाज को सस्पेंड करके। इसका कहने का मतलब यह है कि हम सिर्फ उसका एक टाइम लिमिट फिक्स करके उतने देर के अंदर उस मैटर पे डिस्कस करेंगे और फिर दूसरे बाकी कार्यकाल को भी उतना मौका देंगे। ठीक है, आगे बढ़े। अच्छा, ये चीज हमने कवर लिया ऑलरेडी। नेक्स्ट, इटली ऑनर्स। अच्छा, इसका Result क्या रहा, अब डिस्कशन हुआ, ठीक है। अभी तो हम अगस्त में पढ़ रहे हैं, तो अगस्त में अगर पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कि अब डिस्कशन हो गया। इसके बाद नो कॉन्फिडेंस मोशन भी लेके आई अपोजिशन, और आगे के CURRENT AFFAIRS में ये चीजें पढ़ाऊँगा, वो टॉपिक आएगा ही, तो इतना कोई बात नहीं करेंगे। पर हुआ कुछ नहीं, चर्चा थोड़ा बहुत हुई। आ, मोदी जी ने अपना बयान दिया और कांग्रेस को भी थोड़ा सुनाया, कांग्रेस ने उनको सुनाया, और फिर बहुत ज्यादा कुछ इसमें डिस्कशन में कुछ निकला नहीं, ठीक है। नो कॉन्फिडेंस मोशन जो था वो गिर गया, फ्लोर टेस्ट में पास नहीं हुआ। Italy honours Indian army contribution in second world war. Second world war जब हुआ था तो आपको पता है एक थी एक्सिस पावर और एक थी अलाइड पावर। ये इटली जो थी एक्सिस पावर की तरफ से थी, लेकिन फिर भी, और हमारी आर्मी जो इंडियन आर्मी थी, एक्चुअली में ब्रिटिश आर्मी कहिए, इंडियन आर्मी कहिए, क्योंकि ब्रिटिशर्स ने, अगर हम बात करें तो हमने, हमारे सैनिकों ने इसलिए पार्टिसिपेट किया था कि ब्रिटिशर्स देश छोड़ के चले जाएँगे इस शर्त के साथ, ठीक है। तो अलाइड आर्मी में हमारे बहुत सारे सोल्जर्स ने एक तरह से अपना पार्टिसिपेशन किया था अलाइड आर्मी की तरफ से, और एक्सिस पावर को हराया गया था, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। अब उसी चीज को याद करते हुए इटली ने क्या किया है, remember the supreme sacrifice by the Indian army, the commune of Montone in Italy and Italian military historians unveiled the VC Yashwant Ghatgay. एक उस समय के जो सिपाही थे जिन्होंने अपना जीवन न्यौछावर कर दिया था, उनके याद में सनडायल मेमोरियल बनाया गया है वीसी यशवंत हेडगड़े घड़गे के याद में, in Montone Perugia in Italy as a tribute to the Indian troops who fought during Italian campaign during the Second World War. इन्होंने जो लड़ाई लड़ी थी उनके याद में ये मेमोरियल बनाया गया है। Memorial is, memorial is named after Naik Yashwant Ghatgay, Victoria Cross, इनको विक्टोरिया क्रॉस दिया गया। विक्टोरिया क्रॉस आप समझ लीजिए कि पोस्टमसली एक तरह से लड़ाई में जब सैनिक अपने जीवन न्यौछावर कर देता है तब ये विक्टोरिया क्रॉस दिया जाता है इटली में, ठीक है। So was killed in action fighting on the heights of Upper Tiber Valley. An official release from the Ministry of Defense said Neena Malhotra, Neena Malhotra कहती हैं, ambassador of India in Italy and the Indian defence attache represented India during the ceremony. इन्होंने ये बताया कि हम उन विक्टोरिया क्रॉस जिनको मिला हुआ था मर गए थे, उनकी याद में ये मेमोरियल बनाया गया है। So the memorial is in the form of a live sundial. The motto of the memorial is Omnis sub eodem इयोदेम सोल। अब इस मेमोरियल का मोटो क्या है? वो है ओमाइंस सब इयोदेम सोल। मतलब क्या है इसका? Which translate in English as we all live under the same sun, यानी हम सब एक सूरज के नीचे रह रहे हैं, इसलिए लड़ाई नहीं करना चाहिए, शांति बना के रखनी चाहिए, ये कहने का मकसद था। ठीक है, आगे बढ़े। Next, India hands over INS Kirpan to Vietnam landmark move. देखिए इंडिया, अब इंडिया जो है इतना सेल्फ रिलायंट हो गया है और इतनी सारी चीजें हो गई हैं कि अब इंडिया क्या कर रहा है, डिफेंस वाली चीजें और सिक्योरिटी वेपन्स वगैरह जो हैं ये इंडिया अब एक्सपोर्ट कर रहा है। पहले हम सब इंपोर्ट किया करते थे, लेकिन अब धीरे धीरे चाहे, चाहे हमारा डीआरडीओ हो या दूसरी चीजें हैं, तो इतनी मैन्युफैक्चरिंग होने लगी कि अब हम एक्सपोर्ट करने पे आ गए और आगे इसको और बढ़ाना है। इस समय हमने क्या किया है, वियतनाम, वियतनाम अगर देखा जाए स्ट्रेटेजिकली जो चाइना के साथ हमारा जैसा रिलेशन है, तो हम चाहते हैं कि उसके आसपास की जो दूसरे कंट्रीज हैं उनके साथ हम अपना रिलेशन इतना अच्छा कर सकें कि चाइना कल को बाकी देश के साथ मिलकर हमारे ऊपर प्रेशर ना बनाए, बल्कि हम प्रेशर बना सकें या कोई बात हो तो। तो इसी तरह हम इस चीज को ध्यान में रखते हुए हमने आईएनएस कृपाण जो है वियतनाम को दिया है। ठीक है, India handed over INS Kirpan to corvette. Corvette मतलब एक छोटा, बहुत बड़ा नहीं होता है, छोटा फाइटर अगर हम बात करें तो इसमें छोटी वेपनरी लगी होती है, ये देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, जो स्मॉल वॉरफेयर में काम भी आता है। Active use the Indian Navy to Vietnam People's Navy, यानी हमने वियतनाम पीपल्स नेवी को ये दिया है। The decommissioning and handing over ceremony of INS Kirpan to VPN was presided over by Admiral R Hari Kumar, यानी वहां पे जो आर हरि कुमार थे उन्होंने ये चीज सौंपा। Chief of Naval Staff Indian Navy and Rear Admiral Pham Man Hung, यानी ये जो वियतनाम के रियर एडमिरल हैं Pham Man Hung, Deputy Commander in Chief and Chief of Staff VPN Vietnam People's Navy, उनको ये हैंडओवर किया गया। ठीक है, in the presence of this respective members. This marks the first time India has handed over a full operational corvette to a foreign country. पहली बार हमने एक कॉर्वेट, कॉर्वेट मतलब मैंने बताया स्मॉल वॉरशिप वेपन हम कह सकते हैं, इसको हमने पहली बार हैंडओवर किया है किसी भी एक फॉरेन कंट्री को, वो है Vietnam. On completing 32 years of illustrious service to the nation, Indian naval ship Kirpan has been decommissioned. यानी 32 साल तक इंडिया के लिए काम करने के बाद इसको डीकमीशन कर दिया गया है और अब ये वियतनाम पीपल्स नेवी के लिए काम करेगा। ठीक है, टुडे एट कैमरन वियतनाम, जगह है कैमरन वियतनाम में, वहां पे ये चीज हैंडओवर कर दी गई। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। एक तो आईएनएस कृपाण, पहली बार हमने किसी देश को कोई कॉर्वेट दिया हुआ है, यानी एक स्मॉल वेपनरी अगर बात करते हैं शिप को। So what was the name of Indian Navy corvette that was handed over to the Vietnam People's Navy? चलिए इसका आंसर दीजिए, दोज हु आर वाचिंग इसका आंसर करने की कोशिश करें।
आईएनएस कृपाण, ठीक है। Next, where did the decommissioning and hand over ceremony of INS Kirpan to the VPN take place? कहाँ पे हुआ ये? ये हुआ कैम रण जगह है वियतनाम के अंदर, ठीक है, वहां पे। Next, ISRO to launch PSLV C fifty six with six co passenger satellite, यानी पीएसएलवी सी फिफ्टी सिक्स को लॉन्च किया जाएगा जिसके साथ लगभग छह को पैसेंजर सैटेलाइट्स होंगे। सैटेलाइट्स जो होते हैं डिफरेंट डिफरेंट पर्पस के लिए यूज किए जाते हैं, जो कि जाके अर्थ का चक्कर लगाते हैं और वहां से पर्टिकुलर डिफरेंट पर्पस, चाहे वेदर फोरकास्ट की बात करें, कम्युनिकेशन की बात करें, टेलीकास्ट की बात करें, इनसे हेल्प करते हैं, ठीक है। So the Indian Space Research Organisation announce that polar satellite launch vehicle, जिसको बोला जाता है PSLV C fifty six, carrying Singapore DSSAR satellite along with six co-passenger will be launched on July. तो इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो सैटेलाइट होगा वो है सिंगापुर का डीएसआर सैटेलाइट, और उसके पास उसके साथ छह को पैसेंजर सैटेलाइट भी हैं जिसको जुलाई थर्टी को लॉन्च किया गया है। तो आज आप समझ सकते हैं हम इतने काबिल रखते हैं, इतनी काबिलियत हो गया है। और क्योंकि अब तो अब मैं आज टेलीकास्ट ये जो चल रहा है लाइव आप देख रहे हैं, ये तो इस अगस्त के लास्ट मंथ में हो रहा है, लास्ट वीक ऑफ अगस्त मंथ का चल रहा है, लेकिन अब हम इतना काबिलियत रख रहे हैं, हमने चंद्रयान थ्री पे लैंडिंग कर ली है, ठीक है, तो अब हमारी डिमांड जो है वो बढ़ गई है और अब दूसरे देशों की सैटेलाइट्स को भी हम लॉन्च कर रहे हैं। तो इसरो जो है काफी आगे निकल चुका है। PSLV C fifty six will lift off from the Satish Dhawan Space Centre, the first launch pad of S D S C SAR in Andhra Pradesh Sriharikota. तो ये पहला लॉन्च पैड है, ठीक है, S D S C SAR यहाँ आंध्र प्रदेश के अंदर है, श्री हरिकोटा के अंदर सतीश धवन धवन स्पेस सेंटर, और यहाँ से इसको लॉन्च किया जा रहा है। According to the ISRO the primary payload D S R satellite which weighs 360 KG, यानी सबसे इसमें मेन जो पेलोड है वो है डीएसआर सैटेलाइट जो कि सिंगापुर का है, ठीक है, 360 किलो का, and was developed under a partnership between DSTA representing the government of Singapore and ST Engineering, would be launched into a near equatorial orbit, यानी आगे चल के इसको नियर इक्वेटोरियल ऑर्बिट में लॉन्च कर दिया जाएगा at 5 degree inclination and 535 kilometre altitude पे, ठीक है, इस तरीके से इसको लॉन्च कर दिया जाएगा। अब वो डिफरेंट पर्पज में यूज किया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा ISRO added that New Space India Limited NSIL has procured PSLV C fifty six to deploy the DSR satellite, यानी इन्होंने आ, अगर हम बात करते हैं न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने इसको प्रोक्योर किया है कि ये डिप्लॉय करेंगे PSLV C fifty six. On April 19 the ISRO had launch two satellites, एक था टेलियोस टू एंड दूसरा था Lumelight four belonging to the Singapore on board the PSLV. यानी सिंगापुर देखो अपने सैटेलाइट दे रहा है इसरो को कि ये हमारे सैटेलाइट को यहाँ पर्टिकुलर इस ऑर्बिट में आप लॉन्च कर दीजिए, इसके बदले में हमारा देश उनसे ऑब्वियसली पैसे तो लेते ही होंगे, पर डेफिनेटली एक जो हमारा टाई रिलेशन है सिंगापुर के साथ वो बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो इस चीज से here are six co passenger satellite that will be launch together. इसके साथ साथ ये जो मेन सैटेलाइट है इसके साथ साथ और हम छह को पैसेंजर सैटेलाइट भेज रहे हैं। एक है वेलोक्स एएम जो कि एक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेशन माइक्रो सैटेलाइट है, एक है Arcade an experimental satellite design to study atmospheric coupling and dynamics, scuba two, scoop two A three U nano satellite है carrying a technology demonstration payload, फिर है newly on by new space and advance three U nano satellite enabling seamless IoT connectivity in both urban and remote locations, and फिर है गैलेसिया 2 जो कि एक थ्री यू नैनो सैटेलाइट है, plan to orbit and low earth orbit, O R B twelve Strider, this satellite is a product of international collaboration. तो ये वो छह को सैटेलाइट है, को पैसेंजर सैटेलाइट जो साथ में भेजे जा रहे हैं, ठीक है। अगले पे चलते हैं, नेक्स्ट। अब इसमें से कुछ question, what is the name of the satellite that will be primary payload of the PSLV C fifty six? ये है डीएसआर, कहाँ का है? सिंगापुर का। Who has procured the PSLV C fifty six launch to deploy the DSR satellite? किसने प्रोक्योर किया है? राइट आंसर हो जाएगा NSIL। What is the orbit that the DSR satellite will be launched into? कौन सा ऑर्बिट है? ये है आपका near equatorial orbit, NEO. Next, Israel controversial judicial reform bill. अगला जो न्यूज है वो है इजराइल के बारे में। अब इजराइल की अगर बात करते हैं तो हमारे एक बहुत ही फ्रेंडली कंट्री है इजराइल, हमारे साथ अच्छी दोस्ती है इजराइल की। लेकिन वहां पे बेंजामिन नेतन्याहू जो वहां के प्रधानमंत्री हैं, उनके साथ कुछ प्रॉब्लम चल रही है अभी। अगर हम बात करें इसराइल के अंदर, मतलब हमारी नहीं, वहाँ इसराइल के अपना इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और कुछ ऐसे डिसीजन लिए गए हैं जहाँ पे ये लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि डेमोक्रेसी खतरे में है, या इसराइल जो है वहाँ की जो कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट हो गया, उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है वहां की गवर्नमेंट, उसके पावर्स को रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश कर रही है। उसमें से एक मेन पावर आता है किसी कोर्ट का, वो है जुडिशियल रिव्यू। हमारे यहाँ आप जानते हैं जुडिशियल रिव्यू किसे कहते हैं, ठीक है। आप क्लैट के बच्चे हैं तो डेफिनेटली इसका मीनिंग समझते होंगे। जुडिशियल रिव्यू वो पावर है सुप्रीम कोर्ट का या हायर कोर्ट का कि अगर कोई लॉ बनाती है पार्लियामेंट, तो डेफिनेटली अगर हम बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की बात कर रहे हैं, तो अगर कोई पार्लियामेंट लॉ बनाती है, वो लॉ को अगर कोई केस फाइल कर दे कोर्ट के अंदर कि ये लॉ गलत है या इसमें कुछ ऐसी चीजें हैं जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट उस लॉ को पढ़ता है और अपने तरीके से इंटरप्रेट करता है और देखता है कि अगर वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है, तो उस लॉ को वॉइड कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। ये सुप्रीम कोर्ट की पावर है, सो दैट कल को पार्लियामेंट अपनी मन मर्जी ना दिखाए, ऐसा कोई कानून लेके ना आए जो, अ, जो, अ, क्या कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट हो। पर यहाँ पे ये चीज देखने को मिला और इसीलिए लोग पहली बार इजराइल के अंदर इतनी भारी मात्रा में लोग सड़कों पे आ गए और अगेंस्ट द गवर्नमेंट प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया। और ये प्रोटेस्ट बहुत मास लेवल पे बहुत बड़ा प्रोटेस्ट था, ठीक है। Since the start of the year huge weekly protest have been held by people oppose to the government's reform plans.
The scale of the protest has escalated. अब ये प्रोटेस्ट का जो स्केल है और बढ़ गया है, with hundreds of thousands of people packing the street in towns and cities across the country, यानी पूरे लोग हजारों की मात्रा में इस स्ट्रीट पे आ चुके हैं बिल्कुल प्रोटेस्ट करते करते। Undeterred, the government passed into a law on Monday the first planned change, a so-called reasonableness bill, removing the Supreme Court's power to cancel government decision it deems unreasonable. तो इसका नाम दिया गया है रीजनेबलनेस बिल। रीजनेबलनेस बिल का मतलब कि जिसका कोई रीजन ना हो, ठीक है, और एक तरीके से बिना रीजन के, यानी सुप्रीम कोर्ट की पावर को रिड्यूस किया गया है बिना किसी रीजन के। नेतन्याहू का कहना यह था कि देखिए हम ये बिल इसलिए लेके आए हैं क्योंकि कई बार हम बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम पॉलिसी बना रहे थे लोगों की भलाई के लिए for the social welfare, but somehow वो प्लान जो था, जो वहाँ की कोर्ट है वो बार-बार उसमें एक तरह से टांग अड़ा रही थी, बार-बार कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर रही थी, इसीलिए हमने ये बिल लेके आए कि कोर्ट जो होगा ज्यादा इंटरफेयर नहीं करेगा, ठीक है। So protester have called for all the planned reforms to be scrapped and for the Prime Minister Benjamin Netanyahu to resign. अब प्रोटेस्टर ने वहां कहा है कि बेंजामिन नेतन्याहू जो है तुरंत अपने सारे प्लान वगैरह जो पॉलिसी बनाई है उसको खत्म करें और रिजाइन कर दें, ठीक है। और अच्छा एक और चीज इसमें कि उनके ऊपर करप्शन के चार्जेस भी लगे हुए हैं। So they are supported by Mister Netanyahu's political rival as well as former top official in Israel military intelligence and security services. इसके अलावा इसराइल की मिलिट्री के कुछ पुराने जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, इंटेलिजेंस सिक्योरिटी सर्विसेज के जो हैं, फॉर्मर चीफ जस्टिस जो हैं एंड प्रोमिनेंट लीगल फिगर्स जो हैं, ये सब लोगों के साथ हैं और ये सब मिलके साथ में अपोजिशन पार्टी के जो लीडर हैं ये सब मिलके कह रहे हैं कि आप रिजाइन करिए, छोड़ दीजिए अब प्रधानमंत्री का पद। Critics say that reforms will shield Mr. Netanyahu, who is currently on trial for alleged corruption. Critics ये कह रहे हैं कि जो नेतन्याहू रिफॉर्म्स कर रहे हैं, जो चीजें लेके आ रहे हैं, इससे नेतन्याहू अपने जो करप्शन है उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। The government argues that the judiciary interferes too much with legislation, is biased and support of liberal issues and is undemocratic in the way of judges are selected. अब वहीं पे नेतन्याहू का कहना यह है कि कोर्ट जो है अपनी मनमर्जी दिखा रही है, जो भी हम प्रोग्राम वगैरह बना रहे हैं उसमें इंटरफेयर कर रही है। कोर्ट का जो थॉट है वो का, काफी ज्यादा लिबरे, लिबरेटर्स के सपोर्ट में आ गया है, ठीक है। तो ये सारी चीजें लेके नेतन्याहू कह रहे हैं कि हमने इसलिए ये बिल लेके आए हैं और लोग इसलिए इसको अपोज कर रहे हैं, ठीक है। I hope this is clear, let's move to next. अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे कुछ और चीजें हैं कि रीजनेबलनेस के अलावा, इस लॉ के अलावा weaken the power of the Supreme Court to review और throw out laws enabling a simple majority of one in the Knesset. यानी जो नीसेट के अंदर सिंपल मेजोरिटी का जो रूल है उसको चलाने की बात कर रहे हैं। नीसेट क्या है, वहां की पार्लियामेंट है, to overrule such decision, have a decision say over who become a जज। यहाँ तक कि इसमें इंटरफेयर कर रहे हैं कि अब जज कौन बनेगा, including in the Supreme Court by increasing its representation on the committee which appoints them. यानी जज को अपॉइंट करने वाली जो कमेटी है उसमें और मेंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए भेजा जा रहा है। कौन से मेंबर्स होंगे? ये खुद गवर्नमेंट की तरफ से होंगे, ठीक है। तो उसमें भी इंटरफेयर किया जा रहा है उनके अपॉइंटमेंट को लेके। Scrap the requirement for ministers to obey the advice of their legal advisers guided by the attorney general which they currently have to do by law. उसके अलावा देखिए वहां के जो अटॉर्नी जनरल हैं जिसको एडवाइस करते हैं जिन मिनिस्टर्स को, उन मिनिस्टर को हटाने की बात कही जा रही है, ठीक है। Benjamin Netanyahu is an Israeli politician who has been serving as the Prime Minister of Israel since December 2022, having previously held the office from 1996 to 1999 and again 2009 to 2021, and he is the chairman of the Likud Party. इस समय जो लिकुड पार्टी है उसके चेयरमैन है। He is the longest tenured Prime Minister in the country's history, यानी इजराइल के इतिहास में सबसे लंबा टेन्योर इन्हीं का रहा है as a prime minister, having served total of 15 years, 15 साल तक काम किया है। He is the first prime minister to be born in Israel after the declaration of the independence. Israel को जब आजादी मिली उसके बाद पहले वो प्राइम मिनिस्टर हैं जो इजराइल में जन्म लिए हैं और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बने, ठीक है। Next, What is the name of Israeli politician who has been serving as the prime minister since December 22? Benjamin Netanyahu. What are the main arguments in favor of the judicial reforms? Judicial हाँ, ये कहा उन्होंने कि जुडिशरी इंटरफेयर कर रही है लिबरल इश्यूज, ये भी कहा कि जुडिशरी अब बायस हो गई है, सपोर्ट कर रही है लिबरल इश्यूज को जाके, और judiciary is undemocratic in the way जजेस आर सेलेक्टेड, ये सब कह के नेतन्याहू, तो all of the above is the right answer. Netanyahu ने कहा कि इसलिए रिफॉर्म करने की जरूरत है, अनरीजनेबलनेस बिल लेके आने की जरूरत है। Next, Shankari Chandran wins Miles Franklin literary award. अब आपकी स्क्रीन पे जो ये है ये देख सकते हैं, ये शंकारी चंद्रन है और इनको माइल्स फ्रैंकलिन लिटरेरी अवार्ड मिला है 2023 का। इनका जो नोवेल है उसका नाम है Chai Time at Cinnamon Gardens and integrational epic confronting Australia's uneasy relationship with multiculturalism and post colonialism trauma. जो ऑस्ट्रेलिया के अंदर मल्टीकल्चरलिज्म को लेके जो प्रॉब्लम है और उसके बाद जो कॉलोनियल वहां से कॉलोनाइजेशन हुआ था, उसके बाद जो ट्रॉमा है उसको इन्होंने रिप्रेजेंट किया है, जिसका नाम रखा है Chai Time at Cinnamon Gardens. Has won the 2023 Miles Franklin literary award. ये इन्होंने जीता है इस नॉवेल को लिख के। चंद्रन एक सिडनी बेस्ड लॉयर है, तमिल हेरिटेज की, कलेक्टेड द प्रेस्टिजियस, इनको साठ हजार डॉलर का अवार्ड दिया गया इस पर्टिकुलर मेडल के साथ, हम अवार्ड के साथ, ठीक है। जजेस प्रेज्ड, अब जज ने इस इनके जो नॉवेल है इसको प्रेस किया है। चंद्रन थर्ड नॉवेल, ये इनका तीसरा नॉवेल है, in an aged care facility in contemporary Western Sydney and Sri Lanka brutal civil war. जो वेस्टर्न सिडनी और श्रीलंका के अंदर सिविल वॉर हुआ है उसको कंपेयर करते हुए इन्होंने लिखा हुआ है as an accomplished work of character, dialogue and action, उसको लेके इस इनको अवार्ड मिला है। माइल्स फ्रैंकलिन लिटरेरी अवार्ड जो है it is one of the prestigious literary award in Australia. Australia के अंदर प्रेस्टिजियस लिटरेरी अवार्ड होता है वो उसमें से एक है। नेक्स्ट, Sports ministry accords recognition to Handball Association of India. Finally sports ministry ने हैंडबॉल एसोसिएशन ऑफ इंडिया को रिकॉग्निशन दे दी है, ठीक है, एक दर्जा दे दी है। अब इसमें क्या है, Union Ministry of Youth Affairs and Sports has decided to recognition Handball Association of India. लिख के बताइए इस समय स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के मिनिस्टर कौन है, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री किसका डिपार्टमेंट है, कौन हेड कर रहे हैं मिनिस्टर में। As a national sports federation for the promotion and regulation of the sports in the country with immediate effect, यानी अब एक स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जो है उसका अपना एक हैंडबॉल एसोसिएशन ऑफ इंडिया भी होगा और नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन मिलके या आपस में कोलेबोरेट करके जो हैंडबॉल गेम है उसको ऑपरेट करेंगे देश के अंदर, ठीक है। The development comes after Digvijay Chautala was elected as the president of Handball Association of India and Jagan Mohan Rao as its Secretary General, ending a long-standing impasse over running of the sports following the Indian Olympic Association intervention. यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन ने इंटरवीन किया और इसके ऊपर बार-बार चर्चा चल रही थी कि हैंडबॉल जो है ये ओलंपिक में भी खेला जाता है, तो इसको हम रिकॉग्नाइज क्यों नहीं कर रहे हैं इंडिया के अंदर। Recently the IOA also gave HAI recognition after it agreed to merge with the Handball Federation of India. यानी अब ये जो हैंडबॉल एसोसिएशन ऑफ इंडिया है ये हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के साथ मर्ज कर जाएगा। The amicable resolution assumes importance as India has been preparing for the upcoming Hangzhou Asian Games. और इंडिया हैंगझू एशियन गेम्स जो कि चाइना में होने वाले हैं उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो जो हैंडबॉल से रिलेटेड जुड़े हुए स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो लोग हैं, स्पोर्ट्स पर्सन है, उनके लिए अच्छी खबर है, ठीक है। Which ministry has recognized the Handball Association of India as a national sports federation? That is Ministry of Youth Affairs and Sports. What is the name of the new president of the Handball Association? Digvijay Chautala. ठीक है। Next news, Aditya Samant becomes India's 83rd Grand Master at Biel Chess Festival. अब देखिए बायल चेस फेस्टिवल चल रहा है, यहाँ पे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये है आदित्य सामंत, ये 83rd ग्रैंड मास्टर बने। चेस के अंदर ग्रैंड मास्टर बनने के लिए एक चेस का प्रोसीजर होता है, कुछ पॉइंट्स होते हैं जो आपको कलेक्ट करने होते हैं, ठीक है, वो पॉइंट्स इन्होंने कलेक्ट करके और ये 83rd ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। So only at the age of 17 years Aditya S Samant achieved a momentous feat, becoming India's 83rd chess grand master. This remarkable achievement came during the Biel Chess MTO 2023 tournament जो ये चल रहा है। First grand master from India, India से पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? वो है विश्वनाथन आनंद, ठीक है। आनंद ग्रैंड मास्टर जीते थे 1988 में, इनको ये ग्रैंड मास्टर का टाइटल दिया गया था when he was only 18 years old after winning Shakti Finance International Chess Tournament held in Coimbatore India. Coimbatore India में जो Shakti Finance International Chess Tournament हुआ था उसमें 1988 में ग्रैंड मास्टर बन गए थे। It is the highest title awarded by the World Chess Federation FIDE. FIDE जो है फेडरेशन इंटरनेशनल डी ये चेस करके है, ये एक तरह से फ्रेंच फुल फॉर्म है, अगर शॉर्ट फॉर्म की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, grand master is a player who has achieved a specific rating. इस समय देखा जाए तो करंटली 2500 ईएलओ रेटिंग की जरूरत पड़ती है। ईएल, ईएलओ जो थे ये एक तरह से फिजिक्स प्रोफेसर थे और इन्होंने ये पॉइंट सिस्टम बनाया था and fulfilled other performances requirements in official FIDE recognition chess tournaments, यानी बाकी सब रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करते हुए 2500 ईएल पॉइंट्स जो गैदर कर लेता है उसको ग्रैंड मास्टर का दर्जा दे दिया जाता है, ठीक है। Bengaluru becomes first Indian city to join World Cities Culture Forum. Bengaluru पहला हमारा इंडियन शहर बन गया, ऐसा सिटी बन गया है जिसने वर्ल्ड कल्चरल फोरम को ज्वाइन किया है। In a historic moment for the city Bengaluru, often hailed in as India Silicon Valley, Bengaluru को इंडिया का सिलिकॉन वैली कहा जाता है, and recognised as the country's fastest growing metropolis, is a set to become a city partner of the prestigious World Cities Culture Forum. कि अब ये सिटी पार्टनर बन गया है prestigious World Cities Cultural Forum में। World Cities Cultural Forum is an influential global network of creative cities placing culture at the heart of the city planning and investment. तो उसका एक पार्ट बन चुका है बेंगलुरु, ठीक है। अगर हम बात करते हैं announcements marks Bengaluru as the only Indian city to join the ranks of over 40 major global cities, यानी 40 ग्लोबल सिटीज का जो रैंकिंग सिस्टम है उसमें बेंगलुरु केवल इकलौता इंडियन सिटी है, spanning 6 continents in the WCCF। Bengaluru will be proudly represented by Mr. Prashant Prakash, the eminent visionary behind the Unboxing BLR Foundation. World Cities Cultural Forum is an organization founded in 2012 by the Office of the Mayor of London. ठीक है, इनके द्वारा इसको फाइंड आउट किया गया था। Now, what is the name of organization that Bengaluru has partnered with? World Cities Cultural Forum. यहाँ पे ये option D is correct. Who will represent Bengaluru at the WCCF? Prashant Prakash. बिल्कुल, विश्वनाथन आनंद चेस का। World's largest, largest private communication satellite Jupiter 3 launch, यानी जुपिटर 3 जो कि दुनिया का लार्जेस्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया गया है। अब बड़ा है, सबसे बड़ा है तो यहाँ पे बिलियनियर एलन मस्क का नाम आता है। Space exploration company SpaceX is a poised to launch the world's largest commercial communication satellite, यानी दुनिया का सबसे बड़ा commercial communication satellite SpaceX launch करने जा रहा है, जिसके मालिक कौन है? एलन मस्क है, ठीक है। A Falcon Heavy rocket will launch Maxar Technologies largest ever satellite called Jupiter 3। इस सैटेलाइट का नाम रखा गया है जुपिटर 3 अकॉर्डिंग टू space dot com के अनुसार एक फाल्कन हैवी रॉकेट जो है वो इसको लॉन्च करेगा। Approximately 8 minutes after launch Falcon Heavy side boosters will return to earth, यानी फाल्कन हैवी में जो लगे हुए साइड बूस्टर्स हैं वो वापस रिटर्न हो जाएंगे अर्थ पे and land on landing zones 1 and 2। जो लैंडिंग जोन्स 1 एंड 2 बनाए गए हैं वहां पे ये आके लैंड कर जाएंगे और फिर वो अपना ऑर्बिट में जुपिटर 3 पहुंच जाएगा। Carry Jupiter 3 to orbit which will lift off from launch complex 39 है। ये एड्रेस लॉन्च किया जाएगा। It is SpaceX seventh launch for the triple booster rocket and the Jupiter 3 will join others in the highest Jupiter satellite fleet already in orbit. उसको जाके ये जुपिटर 3 ज्वाइन कर लेगा। इसके अलावा हमने वर्ल्ड टाइगर डे यहाँ पे सेलिब्रेट किया है। International tiger day it is observed on July 29 every year. तो किस डे को टाइगर डे सेलिब्रेट किया जाता है? जुलाई 29 को हम टाइगर डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, वर्ल्ड टाइगर डे। अगर हम टाइगर की बात करते हैं इंडिया की, तो World Tiger Day was first celebrated in 2010 during the Saint Petersburg Tiger Summit in Russia. It was initiated to promote a global system for protecting the natural habitats of tiger and to raise awareness about their endangered status. हम जानते हैं टाइगर एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है, लेकिन इंडिया के अंदर अगर हम बात करते हैं तो प्रोजेक्ट टाइगर जैसे ऐसे कुछ कैंपेन लॉन्च किए गए, जिसके बाद हमने देखा कि टाइगर की जो संख्या है बढ़ गई और आज इंडिया में हम थ्री फिफ्थ अगर बात करते हैं तो थ्री फोर्थ यानी चार में से तीन टाइगर हमारे यहाँ इंडिया के अंदर मिल जाएंगे। तो इतनी पॉपुलेशन हमने गैदर कर ली है। Tigers are protected under the convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, यानी साइट्स के तहत टाइगर को कंजर्व करके रखा गया है कि कहीं भी इनका इलीगल ट्रेड नहीं किया जाएगा, इनकी बॉडी पार्ट्स का या इसमें और भी बहुत सारे एनिमल कवर्ड होते हैं। तो ये साइट्स एक international trade endangered species wild fauna and flora एक मीटिंग हुई थी, उसमें ये चीज चीजें तय हुई थी, which bans international trade in tiger parts and derivatives. India currently has more than 75% of the world's tiger and India has a total of 53 tiger reserves. आज के समय में इंडिया 75% दुनिया भर के जो टाइगर हैं उसका घर है, ठीक है, और आज हमारे पास 53 टाइगर रिजर्व्स हैं। Purpose of World Tiger Day क्या है? To promote a global system for protecting the natural habitats, to raise awareness about the endangered status. हाँ, दोनों ए हो जाएगा, बी हो जाएगा। Next, how many tigers reserves? 53 tiger reserves हैं। Heritage Byculla railway station received the UNESCO award 2023। अब एक बाइकुला रेलवे स्टेशन है, यहाँ पे जो बीजेपी की एक नेता है उन्होंने ये कोशिश किया कि इसको वापस रिफॉर्म किया जाए और उस पर एक्शन लिया, और ये जो 169 years old Byculla railway station है bagged the UNESCO Asia Pacific award for merit for cultural heritage restoration and conservation. और इस पुराने रेलवे स्टेशन को दोबारा सही तरीके से बना दिया गया है। आज जाओगे वहां देखोगे तो बिल्कुल बढ़िया बेहतरीन दिखेगा, ठीक है। तो union minister for railway communication electronics and information technology Ashwini Vaishnaw ने ये अनाउंस किया कि हमने ये अवार्ड जो मिला है यूनेस्को की तरफ से बाइकुला रेलवे स्टेशन को मिला है। Project launched in July 2019 by Shaina NC, trustee of I love Mumbai and in memory of her father Nana Chudasama, aim to revive the station's originally architectural splendour, कि उसको हम दोबारा वैसा बनाएं जैसा इस सोच के इसको बनाया गया था, बस आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है S Phangnon Konyak become first women member from Nagaland to preside over Rajya Sabha. यानी राज्यसभा के अंदर अगर आप देखेंगे तो पहली बार जो राज्यसभा के जो मेंबर्स होते हैं वाइस चेयरपर्सन, उसमें नागालैंड की कोई वुमेन, फर्स्ट वुमेन मेंबर्स जो हैं उन्होंने ज्वाइन किया है। Marking a significant moment in history, the first woman member from Nagaland is the Raj in the Rajya Sabha. Srimati Phangnon Konyak presided over the house. Earlier, she had created history by becoming the first ever woman member to be appointed to the panel of vice chairperson on July 17, 2023. अब ये प्रिसाइड किया है इन्होंने पहली बार हाउस में नागालैंड के अंदर, सॉरी नागालैंड की है पहली women. To promote gender equality, Jagdeep Dhankhar, the chairman of Rajya Sabha, nominated 4 women members out of total of 8 members to the panel of vice chairperson. यानी वाइस चेयरपर्सन की पैनल में ये जुड़ गई हैं। 8 में से 4 मेंबर्स जो हैं, अ, अगर देखा जाए तो जेंडर इक्वालिटी की बात करते हुए यहाँ पे जगदीप धनखड़ ने 4 वुमेन्स को चुना है, 8 में से 4 वुमेन्स को चुना हुआ है अपने वाइस चेयरपर्सन के रूप में। वाइस चेयरपर्सन का काम होता है जितना भी पार्लियामेंट के अंदर राज्यसभा का जो, अ, पूरी मीटिंग वगैरह होती है, सारी चीजें होती हैं, उनके जो सैलरी से रिलेटेड चीज है या बाकी जो, अ, डिटेल्स होती हैं एमपीज की, उसका ख्याल रखना, ठीक है, ये जो वाइस चेयरपर्सन होते हैं। Next, Gomti river declared as non perennial. अच्छा, ये बड़ी चीज है। गोमती रिवर अगर बात करते हैं, नॉर्मली जितने भी नॉर्दर्न रिवर्स हैं जिनका सोर्स ऑफ वाटर जो है ग्लेशियर है, वो सब पेरिनियल रिवर्स हैं, ठीक है। गोमती जो है एक ट्रिब्यूटरी है रिवर गंगा की, और इसको नॉन पेरिनियल अब घोषित कर दिया गया है क्योंकि इसमें पानी की कमी दिखने को मिला है। So government order issued in September 2020 declared Gomti as a non perennial river, stating that environment the throughout the year and no surplus water is available for augmentation. यानी अब पानी जो है गोमती रिवर का कहीं जमा करके इकट्ठा करके यूज नहीं किया जा रहा है, किया जा सकेगा, क्योंकि अब इतना सरप्लस वाटर गोमती रिवर में रह नहीं गया है और इसीलिए इसको नॉन पेरिनियल बता दिया गया है। नॉन पेरिनियल कहने का मतलब यह है कि उन रिवर्स को पेरिनियल कहते हैं जिनमें पूरे साल भर पानी होता है, ठीक है। तो जो ग्लेशियर, अ, जो नॉर्दर्न रिवर्स हैं जो हिमालय से आ रही हैं, वो नदियां नॉर्मली ग्लेशियर के पिघलने से आती हैं और फिर बाद में चल के बारिश होने के कारण उसमें थोड़ा पानी आ जाता है, ज्यादा बढ़ जाता है, तो साल भर पानी होने की वजह से उसको पेरिनियल रिवर्स कहा जाता है। वहीं पे जितनी भी हमारे पे-, पेनिनसुलर रिवर्स हैं या जो डेक्कन प्लेटू वाली रिवर्स हैं, इसमें अगर देखें तो ये जो रिवर्स हैं ये पेरिनियल नहीं होती हैं, वो नॉन पेरिनियल। अब गोमती को भी नॉन पेरिनियल बोल दिया गया है। तो नॉन पेरिनियल करने के पीछे मकसद एक ये है कि अब इसको कंजर्व किया जाएगा। जो रिवर्स नॉन पेरिनियल नहीं है उस रिवर्स के ऊपर कुछ लिमिटेशन लगाई जाती है। जैसे the order also declared a 50 metre area from both river banks as a non construction zone. A 2010 Allahabad High Court order had earlier directed the UP government to halt construction activities within 100 meters of the river bank. और इससे पहले 100 मीटर तक और इस समय 50 मीटर तक का जो पूरा एरिया है इसमें नॉन कंस्ट्रक्शन जोन बना दिया गया है कि इसमें कोई कंस्ट्रक्शन वगैरह नहीं होगा, ठीक है।
इस रिवर के साइड में। गोमती रिवर सप्लाई करता है around 450 million litres per water per day of water to Lucknow, but is considered the fifth most polluted river in India. यानी लखनऊ को इतना पानी पर डे के हिसाब से गोमती रिवर सप्लाई करता है, लेकिन अगर देखा जाए तो पांचवा सबसे पॉल्यूटेड रिवर आया है 2022 सीपीसीबी रिपोर्ट के according. Pollution in the river is caused by discharge of untreated sewage, industrial effluents, domestic waste and encroachment of floodplains की बहुत सारे रीजन होते हैं। ट्रीटेड आप जानते ही हैं, देश पूरे शहर का नाला जो है उसका डिस्चार्ज हो रहा है पानी सीधा रिवर के अंदर, ठीक है। अब वो रिवर जो है ऑब्वियसली, जो कि ये कहा जाता है कि सेल्फ सफिशिएंट होती है कोई नदी अपने आप को खुद क्लीन करने में, लेकिन इतना ज्यादा कचरा चला जा रहा है कि नदी अपने आप को क्लीन नहीं कर पा रही है, ठीक है। हाँ, भूमिका बिल्कुल एनसीईटी के बारे में भी बात करेंगे। अभी तो आज CURRENT AFFAIRS की मैं क्लास लेके आया हूँ, तो अ, अभी इसके ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। और ये जो CURRENT AFFAIRS की क्लास है ये सबके लिए बेनिफिशियल है, मैं कहूँगा, ठीक है। It is not just about कि ये CLAT का ही सिर्फ चल रहा है, CLAT के लिए तो ऑब्वियसली ये स्पेशली है ही, क्योंकि डिटेल में हम किसी चीज को पढ़ रहे होते हैं, लेकिन आप दूसरे किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपके लिए हेल्पफुल है, ठीक है। Perennial rivers such as Ganga and Brahmaputra in India have a constant flow of water throughout the year. They are sustained by a combination of rainwater and the melting of glacier, particularly from the Himalayan region. ज़्यादातर पेरिनियल रिवर्स में गंगा, ब्रह्मपुत्रा, सतलुज, इंदस, ये सभी नदियों का नाम आता है। मैंने कहा हिमालयन रिवर्स जो है वो पेरिनियल है। पेरिनियल मतलब सदाबहार, हमेशा इसमें पानी रहता है, ठीक है। In contrast non perennial rivers जो हैं, जैसे कि गोदावरी हो गया, कृष्णा हो गया, may experience period with water flow. अब नॉन पेरिनियल रिवर्स क्या है, वो डिपेंड होती हैं मानसून पे, रेन वाटर पे। अब बारिश हुई तो पानी रहेगा, बारिश नहीं है तो ऐसा समय भी आएगा जब पूरी तरह से नदी सूख जाएगी, तो उसको पेरिनियल नहीं नॉन पेरिनियल कहा जाता है, ठीक है। Next, what is the name of the order that declared Gomti as a non perennial? तो ये सितंबर 2020 गवर्नमेंट ऑर्डर था, ठीक है। What is the main reason by the why the Gomti River is considered non-perennial? एक तरह से हम कह सकते हैं, ग्लेशियल रिवर से तो ओरिजिनेट नहीं होती है, relies more heavily on rainfall for its water supply. Gomti river जो है पॉल्यूट होती जा रही है, इसके पीछे एक रीजन है। World best cities for student, अब एक डेटा निकाला जाता है क्यूएस के द्वारा। क्यूएस क्या है? क्वारेली साइमंड्स, इनके द्वारा डेटा निकाला जाता है कि वर्ल्ड की बेस्ट सिटीज कौन सी हैं स्टूडेंट्स के लिए, बच्चों के लिए। आप समझ लीजिए कि उन बच्चों के लिए जिनके पास पैसा है और जाके वहां पढ़ाई कर सकते हैं, क्योंकि ये वो सिटीज हैं जहां सब एफर्ट नहीं कर सकते। So London was declared as the number 1 city for student to live. QS best city student city survey showcase the best urban destination for international students.
अब इसमें लंदन टॉप कर गया है, ठीक है। Quacquarelli Symonds is a British company specializing in the analysis of higher education institution, यानी हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो होते हैं उसको एनालाइज करती है, रिकॉर्ड पढ़ती है, उसके हिसाब से उनको रैंक देती है। So around the world the company was founded in 1990 by Nunzio Quacquarelli, और उन्हीं के नाम पे इसका कंपनी का नाम पड़ गया Quacquarelli Symonds. QS has ranked cities on 6 parameter, 6 parameter होते हैं जिसके बेसिस पे ये रैंक करते हैं सिटीज को। इसमें university ranking, student mix, desirability, employer activity, affordability and student voice, ये सारी चीजें देखी जाती है। अ प्रेस स्टेटमेंट रिवील्स कि इसमें ये सारी चीजें बताई जाती है कि हमने ये सारे पैरामीटर्स के बेसिस पे रैंक की दिया है इन शहरों को, ठीक है। और उसमें लंदन जो है वो टॉप कर गया है। मुंबई का रैंक क्या था? एक सौ अठारहवां, highest among Indian cities in the latest Quacquarelli Symonds, यानी ल-, मुंबई में अगर कोई स्टूडेंट पढ़ाई करना चाहता है तो एक सौ अठारहवें नंबर पे ये सिटी आता है, मतलब रैंकिंग सिस्टम में। For best student cities 2024 released on July 19 at 132nd position, और दिल्ली जो है वो 132nd पोजीशन पे है, has come as the second most affordable student friendly city followed by Bengaluru 147 and Chennai at 154. And Indian cities have witnessed a drop from their previous ranking, यानी पहले के कंपैरिजन में और नीचे चली गई हैं, ठीक है, इंडियन सिटीज की ranking. London retains at its top spot as the world's best student city for the fifth consecutive time. Tokyo gains grabbing, uh, the second place, followed by Seoul in the third. Melbourne ascends to fourth, while Munich slips to fifth. ये कुछ वो इंपॉर्टेंट शहर हैं जहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए अच्छी फैसिलिटी अवेलेबल है। एजुकेशन की बात करते हैं और अदर चीजों की बात करते हैं कि एजुकेशन के साथ-साथ उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिलता है, जो पाँच पैरामीटर हैं उसके बेसिस पे। So which city ranked as the best city for student to live Quacquarelli Symonds के अनुसार? London. What is the name of the Indian city that was ranked as the best Indian city for student in QS? ये है मुंबई, ठीक है। What was Mumbai's global ranking in the best? एक सौ अठारहवां रैंक कहेंगे। सो, ये था आज का CURRENT AFFAIRS। अगर मैं बात करता हूँ जुलाई लास्ट वीक का CURRENT AFFAIRS, ठीक है। इसी तरह अब नेक्स्ट वीक फिर मैं आपको लेके आऊँगा, नेक्स्ट वीक नहीं इसी वीक मैं आपके लिए लेके आऊँगा अगस्त फर्स्ट वीक CURRENT AFFAIRS, ठीक है। तब तक जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, मिलते हैं next class में। Thank you everyone, bye bye.